हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में KP green engineering IPO के बारे में। इस वीडियो में दोस्तों डिटेल एनालिसिस करने वाले कंपनी को समझेंगे, तो वीडियो को देखिएगा पूरा। तो दोस्तों 15 मार्च से 19 मार्च के बीच में ये नया एसएमई ipo है जो ओपन होने वाला है, इस बात का ध्यान रखिएगा। पाँच रुपये की फेस वैल्यू है, 137 से 144 रुपीज़ का प्राइस बैंड है, 1000 शेयर्स का लॉट साइज है। कुल मिलाकर दोस्तों ये 189.50 करोड़ का ipo है, जिसमें से पूरा का पूरा फ्रेश इशू है, यानी 189.50 करोड़ का ही पूरा फ्रेश इशू है। और लिस्टिंग कहाँ पर होगी? ओनली ऑन बीएसई। याद रखिएगा इसकी लिस्टिंग सिर्फ आपको बीएसई एसएमई सेगमेंट पे होती हुई नजर आने वाली है। दोस्तों कंपनी को समझते हैं तो दोस्तों KP green engineering आई जो कंपनी है वो बेसिकली 2001 में इनकॉर्पोरेट हुई थी, जुलाई 2001 में इनकॉर्पोरेट ये कंपनी हुई थी। और कंपनी का काम किसका है? कंपनी का काम है manufacturing of fabricated and hot dip galvanise steel products. जो कंपनी उनका प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में देखिए लेटाइस टावर स्ट्रक्चर्स आते हैं, सब स्टेशन स्ट्रक्चर्स आते हैं, solar module mounting structures, cable trays, earthing strips और बीम क्रैश बैरियर्स जो है वो बेसिकली कंपनी इन सब चीज़ों को बनाती है। जो कंपनी है वो ऑफर करती है end to end solutions by providing in house fabrications और hot dip galvanising facilities for custom made solution. तो इस तरीके का दोस्तों कंपनी का काम है। तो ये चीज़ें होती क्या है ये आपको समझा देता हूँ। जैसे कि देखिए ट्रांसमिशन लाइन टावर्स, इस तरीके के ट्रांसमिशन लाइन टावर्स है जो आपने देखे होंगे। दूसरा बनाते हैं सब स्टेशंस, राइट, ये सब स्टेशंस इन सबको बोलते हैं, राइट, मतलब ये पूरा ओवरऑल ये पूरा सब स्टेशन है। वहीं दोस्तों विंड मिल और लैटिस टावर्स कैसे होते हैं, इस तरीके के विंड मिल और लैटिस टावर होते हैं। फिर दोस्तों आते हैं जो सोलर मॉड्यूल माउंटिंग स्ट्रक्चर जो ये है वो ये कंपनी बनाती है। तो इस तरीके का दोस्तों इस कंपनी का कारोबार है। दोस्तों जो कंपनी है वो बेसिकली कहाँ पर लोकेटेड है, तो दोस्तों कंपनी दबासा वडोदरा गुजरात के अंदर आपको लोकेटेड देखने को मिलेगी और फुल्ली इक्विप्ड है with CNC machinery and equipment. Company ISO certified भी है और इंडिकेट करती है कि उसकी एबिलिटी है कि वो हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स और सर्विसेज ऑफर कर सकती है, क्योंकि इसकी डायरेक्टली अफेक्ट करता है इसकी रेपुटेशन, कस्टमर सेटिस्फैक्शन और लॉन्ग टर्म सक्सेस को। कंपनी के कंपनी द्वारा बताया गया कि इनके पास ऑलमोस्ट 81 एम्प्लॉयज़ इनकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी और हेड ऑफिस के अंदर। कंपनी ने दोस्तों ये बताया कि वो आगे चल के काफ़ी कुछ यहाँ पर करने वाली है, जिसमें एक्सपांशन के ऊपर कंपनी का फोकस रहने वाला है। इनका प्लान है कि किस तरीके से मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को इंक्रीज़ किया जाए, नए प्रोडक्ट्स लॉन्च किए जाए। इनके प्लांट जो भरूच के अंदर है उसके अंदर कंपनी और यहाँ पर फोकस करने वाली, एक्सपांशन करना, करना चाहती है ताकि जो इवॉल्विंग मार्केट है उसकी डिमांड को फुलफिल कर सके, जैसे high mast, flow gratings, pre engineered buildings और हैवी फैब्रिकेशंस, ये जो है वो कंपनी लगाना चाहती है। इसका जो बिजनेस मॉडल है वो स्ट्रक्चर है अराउंड टू प्रिंसिपल वर्टिकल्स। पहला तो देखिए मैन्युफैक्चरिंग है फैब्रिकेटेड और गैल्वनाइज प्रोडक्ट्स की, और दूसरा दोस्तों कंपनी का जो पोर्टफोलियो है उसमें optical fibre cable, fault rectification, galvanising services, ये सब आपको मिल जाता है, सोलर इंस्टॉलेशन ये सब मिल जाता है।
थोड़ा सा कंपनी के प्रमोटर्स और मैनेजमेंट को जान लेते हैं। तो दोस्तों कंपनी के प्रमोटर्स में सबसे पहले नाम निकल के आता है डॉक्टर फारूक भाई गुलाम भाई पटेल का। अभी बात ध्यान रखिएगा, केपी ग्रीन एनर्जी ज़रूर लिस्ट होने वाली है। ये एक पेरेंट कंपनी है और इसकी ऑलरेडी एक सब्सिडरी कंपनी है केपी एनर्जी, जो ऑलरेडी दोस्तों लिस्टेड है। इस बात का ध्यान रखिएगा, केपी एनर्जी ऑलरेडी मार्केट में लिस्टेड है और नो डाउट देखिए प्रमोटर सेम है। सो डॉक्टर फारूक भाई गुलाम भाई पटेल उधर भी प्रमोटर है। बाकी 51 इयर्स की दोस्तों इनकी एज है और ये प्रमोटर है, चेयरमैन और नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है इस कंपनी के, जो ऑनरी डिग्री रखते हैं in doctorate of doctorate in innovation, talent and creativity management from America East Coast University New York USA, और उन्होंने कंप्लीट की थी comprehensive course in solar photovoltaic design technology. दूसरे दोस्तों जो आते हैं वो है आ, कह सकते हैं इनका नाम है मिस्टर मोइनुल हक इकबाल हुसैन कादवा। ये बत्तीस साल के हैं। ये भी एक होल टाइम डायरेक्टर है कंपनी के और उन्होंने भी अपनी दोस्तों कंप्लीट की थी bachelor of engineering in mechanical from Gujarat technological university in 2014 और अपॉइंट हो गए थे whole time director of the company for the period of five years. अगले आते हैं दोस्तों मिस्टर हसन फारूक पटेल, बीस साल के हैं ये और ये प्रमोटर है और नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है इस कंपनी के, और इन्होंने भी दोस्तों अपनी बैचलर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन करा है from U A U R O university Surat से। तो ओवरऑल आपको कंपनी के तीन ये मेजर प्रमोटर्स देखने को मिल जाएंगे, प्रमोटर्स नहीं प्रमोटर्स और डायरेक्टर्स मिल जाएंगे। अब बात करते हैं दोस्तों कंपनी के फाइनेंशियल्स के ऊपर, राइट। तो दोस्तों जो कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन याद रखिएगा लैक्स में है सब कुछ। 2021 में दोस्तों ये करीबन 38 करोड़ का था, उसके अगले साल 77 करोड़ का हुआ और अभी 114 करोड़ का हो गया। तो यानी कंपनी का रेवेन्यू अगर आप लगातार देखेंगे तो वहां पर हमको ग्रोथ देखने को मिल रही है। वहीं अगर मैं बात करता हूँ कंपनी ने अभी जो सिक्स मंथ के अपने नंबर्स पेश करें उसमें कंपनी ने ऑलरेडी 103 करोड़ का दोस्तों जो रेवेन्यू है वो कर लिया है। अगर इस हिसाब से हम चलते हैं तो दोस्तों कंपनी जो है वो मोर देन 200 करोड़ का रेवेन्यू कर सकती है इस साल, इस तरीके की कंपनी की ग्रोथ है। अगली दोस्तों जो चीज़ आती है वो है यहाँ पर कंपनी का मुनाफा, राइट, कंपनी का पैट कितना है। तो दोस्तों कंपनी का पैट करीबन एक सौ मतलब एक करोड़ अट्ठावन लाख का था 2021 में, उसके अगले साल करीबन फोर करोड़ फिफ्टी फोर लाख का हुआ। और अभी दोस्तों कंपनी ने जो 2023 में नंबर पेश किए उसमें कंपनी का जो मुनाफा है वो करीबन 12 करोड़ रुपए का आपको देखने को मिला है। कंपनी ने अब तक दोस्तों 11 करोड़ 27 लाख का मुनाफा जो है वो ऑलरेडी कर लिया है। तो इस हिसाब से अगर देखें तो यहाँ पे कंपनी की नो डाउट जो ग्रोथ है वो हमको काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रही है, वहाँ पर इतनी कोई खास दिक्कत नज़र नहीं आती है। अगर बात करता हूँ कंपनी के मार्जिन कैसे रहते हैं तो देखिए कंपनी के मार्जिन आपको नोटिस कर सकते हैं 14.52% का मार्जिन था 2021 में, फिर 12% 13% का रह गया because Covid का ईयर भी था। उसके बाद दोस्तों हम कह सकते हैं कंपनी का जो मार्जिन है वो 18.81% तक पहुंच गए और अभी अभी कंपनी ने 17.28% सिक्स मंथ में अपने मार्जिन शो करे। तो कंपनी के मार्जिन भी ठीक ठाक है, वहाँ पर भी ऐसा कुछ खास प्रॉब्लम नहीं है। समझते हैं दोस्तों कंपनी के वैल्यूएशन को उनके पीयर्स। तो देखिए केपी ग्रीन इंजीनियरिंग का जो ओवरऑल अभी हम कह सकते हैं रेवेन्यू है वो मात्र 114 करोड़ का है। बाकी जो दूसरी कंपनी वाली सालासा टेक्नो हो गई या फिर स्किपर हो गई तो उनका रेवेन्यू मोर देन थाउजेंड करोड़ का आपको देखने को मिलेगा। अगर पैट की बात करता हूँ तो देखिए उन्होंने हज़ार करोड़ के रेवेन्यू पे चालीस करोड़ का मुनाफा है और इनका दो हज़ार करोड़ के रेवेन्यू पे ऑलमोस्ट तैंतीस करोड़ का मुनाफा है, लेकिन इनका एक सौ चौदह करोड़ के रेवेन्यू पे बारह करोड़ तक का मुनाफा कंपनी का आपको देखने को मिल जाता है।
वैल्यूएशन वाइज देखिए सेवेंटी के पी पे ये ट्रेड करता है और फोर्टी सिक्स के पी पे ये ट्रेड करता है और कंपनी करंटली 58.1 के पी पे अपना आईपीओ लेकर आ रहे हैं। तो हम कह सकते हैं कि देखिए वैल्यूएशंस तो उस हिसाब से मैच नहीं होते हैं, बट इसकी कुछ और इंडिकेटर्स देखते हैं बिकॉज वैल्यूएशन उस हिसाब से भी निकाल सकते हैं। अगर आप रिटर्न ऑन इक्विटी देखेंगे तो कंपनी का 29.24% का रिटर्न ऑन इक्विटी है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है 23% का। डेट टू इक्विटी देखिए थोड़ा सा प्रॉब्लम है, क्यों है? बिकॉज वन से ऊपर है। याद रखिएगा डेट टू इक्विटी हमेशा एक के अंदर अंदर रहना चाहिए, एक के अगर ऊपर रहेगा तो ये प्रॉब्लम है बिकॉज वो जीरो से वन के बीच में ही रहना चाहिए। इस प्रकार से कंपनी का डेट टू इक्विटी होना चाहिए। पर जो कंपनी का डेट टू इक्विटी है वो बेसिकली कैसा है, वो कंपनी का डेट टू इक्विटी है वन से ऊपर का, जो नो डाउट प्रॉब्लम है। बाकी जो कंपनी का जैसे आपको मैंने बताया कि जो वैल्यूएशन है वो थोड़े से कंपनी के एक्सपेंसिव नज़र आते हैं अगर आप दूसरे कंपनी से कंपेयर करेंगे, बिकॉज वो सत्तर का पी पे अगर कोई ट्रेड करे तो उसकी वैल्यूएशन उस हिसाब से देखिए कि market cap more than three thousand crore की है, इसकी मार्केट कैप सात सौ बीस करोड़ की आपको देखने को मिलेगी। बट नो डाउट देखिए क्योंकि ये एक स्ट्रॉन्ग कह सकते हैं प्रमोटर ग्रुप है इनका, लगातार देखिए जो आई जो कंपनी है केपी एनर्जी उसने भी इन्वेस्टर्स का अच्छा पैसा बनाया, उधर भी कोई डाउट नहीं है। तो इसीलिए देखिए इस आईपीओ को लेकर काफ़ी एक्साइटमेंट है। बाकी याद रखिए कंपनी अपना आईपीओ लेकर आ क्यों रही है, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस ऑब्जेक्ट इस इशू को लाने का सिंपल सी बात है, कंपनी को कैपिटल एक्सपेंडिचर चाहिए ताकि वो अपनी नई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट जो है वो यहाँ पर सेटअप कर सके और एक्सपांड कर सके अपने करंट प्रोडक्शन कैपेबिलिटीज़ को और एक्सपांड कर सके करंट प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को। इसलिए दोस्तों कंपनी अपना आईपीओ लेकर आ रही है। बाकी अगर बात करें इसकी करंट ग्रे मार्केट को लेकर तो ग्रे मार्केट है कंपनी की ऑलमोस्ट 66% के आसपास। अभी देखिए सैटरडे संडे को ज़्यादा ग्रे मार्केट एक्टिव नहीं रहती है, बट हम कह सकते हैं ग्रे मार्केट अभी अगर 10 तारीख तक 66% चल रही है तो बढ़िया है। बट नो डाउट देखिए एक एसएमई इशू है तो सोच समझ के पैसा लगाइएगा, कंपनी को और समझिएगा, कंपनी को और जानिएगा और पहचानिएगा, उसके बाद जाकर लगाइएगा, बिकॉज ये एक एसएमई इशू है। और क्योंकि देखिए बीएसई पे लिस्ट होगा तो बीएसई पे कोई भी आईपीओ 90% से ऊपर लिस्ट नहीं हो सकता, यानी याद रखिएगा अगर इसकी लिस्टिंग होती भी है तो 90% से ऊपर ऊपर तो नहीं हो सकती, 90% या तो उससे नीचे ही आपको लिस्टिंग देखने को मिलेगी। अभी अगर ग्रे मार्केट के साथ चलते हैं तो 66% की लिस्टिंग होने की एक्सपेक्टेशंस है। बट अगेन क्योंकि एक एसएमई इशू है तो मैं यही कहूँगा अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके इस आईपीओ में पैसा लगाना है नहीं लगाना है ये आप लोग तय करिएगा। नो डाउट कंपनी बढ़िया दिखती है। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था, होपफुल आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.